Hello students, good morning class 7th. Today we will study chapter first of Hindi Reader. Chapter first is a poem which is <clears throat> मैं सबसे छोटी हूँ। यह कविता सुमित्रा नंदन पंत जी ने लिखी हुई है और इस कविता में पंत जी जो हैं वो एक छोटी गुड़िया की तरफ से ये कविता लिखते हैं और जो छोटी गुड़िया है वो चाहती है कि मैं अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बन बनने की इच्छा रखती है वो। क्यों? क्यों वो ऐसा क्यों चाहती है कि वो अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बने? क्योंकि उसको लगता है कि जो सबसे छोटा बच्चा होता है घर में उसको माँ का प्यार सबसे ज़्यादा मिलता है। वह अपनी माँ का प्यार और दुलार पाती रहेगी अगर वह सबसे छोटी संतान बनेगी, क्योंकि उस वो वह कभी बड़ी नहीं होना चाहती, क्योंकि वह इससे वह अपनी माँ का सुरक्षित और स्नेह से भरा आंचल खो देगी। तो आइए कविता पढ़ते हैं पहले। तो फर्स्ट जो पैराग्राफ है उसमें वो गुड़िया है वो कहती है, मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा आंचल पकड़ पकड़ के फिर सदा माँ तेरे साथ कभी ना छोड़ूं तेरा हाथ। मतलब वो जो गुड़िया है वो कहती है कि मैं सबसे छोटी हूँ। कविता का प्रथम जो पैरा पैराग्राफ है उसमें वो बच्ची कह रही है कि काश मैं अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनूं ताकि मैं उनकी गोदी में प्यार से सो सकूं, प्यार से उनका आंचल पकड़कर हमेशा उनके साथ घूमती रहूं और उनका हाथ कभी ना छोड़ूं। सेकंड पैराग्राफ जो है वो बोलती है, बड़ा बनकर पहले हमको तू पीछे चलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। इस पैराग्राफ में जो वो लड़की है वो कहती है, मैं सबसे छोटी हूँ, जैसे ही हम बड़े हो जाते हैं माँ हमारा साथ छोड़ देती है, फिर वह दिन रात हमें हमारे आगे पीछे नहीं घूमती, इसलिए हमें छोटे ही बना रहना चाहिए। जो थर्ड पैराग्राफ है उसमें पंत जी ने लिखा है, अपने कर से खिला धुला मुख धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। तो इसमें जो बच्ची है वो कहती है कि बड़े होने के बाद माँ हमें अपने हाथ से नहलाती नहीं है, ना ही सजाती है और जब संवारती है। जब हम बच्चे होते हैं तो माँ हमारा ये सारा काम करती है, हमें नहलाती भी है, सजाती भी है, संवारती भी है। लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं तो ना <clears throat> माँ हमें अपने हाथ से नहलाती नहीं है, ना सजाती है, ना संवारती है। फिर तो माँ हमें प्यार से एक जगह बिठाकर खिलौने से नहीं खिलाती और परियों की कहानी भी नहीं सुनाती। इसमें सज्जित कर गात लिखा हुआ है। तो सज्जित का मतलब होता है सजाना और गात का मतलब शरीर। तो वो कह रही है गुड़िया कि जब हम बड़े हो जाते हैं तो माँ हमें ना तो हाथ से नहलाती है, ना सजाती है, ना संवारती है, एक जगह बैठा के खिलौने से भी नहीं खिलाती और परियों की कहानी भी नहीं सुनाती। ऐसी बड़ी ना होऊं मैं, तेरा स्नेह ना खोऊं मैं, तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूं निष्प्रिय निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय।
लास्ट पैराग्राफ जो है उसमें जो बच्ची है वो कह रही है कि मुझे बड़ा नहीं बनना है, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो मैं माँ के आंचल का साया खो दूँगी, जिससे मैं निर्भय और सुरक्षित होकर आराम से सो जाती हूँ। इसमें निष्प्रय का मतलब है कि बिना ईर्ष्या के, बिना ईर्ष्या मतलब बिना किसी छल कपट के या बिना किसी लालच के या बिना किसी जलन के। निर्भय का मतलब होता है बिना किसी डर के। तो वो कह रही है कि मैं ऐसी बड़ी नहीं होना चाहती जिससे मेरी माँ का जो आंचल है वो मुझसे दूर हो जाए, क्योंकि उस माँ के आंचल में मैं आराम से बिना किसी डर के, बिना किसी जलन के, बिना किसी लालच के आराम से सो जाती हूँ। और अंत में बच्ची हमेशा छोटी ही रहना चाहती है, क्योंकि बड़ा होने के बाद उसे माँ का प्यार दुलार नहीं मिल पाएगा। लास्ट लाइन में कहे कि कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। और वो चाहती कहती है कि जब मैं छोटी हो, हो मतलब छोटे बच्चे जो होते हैं वो अपनी माँ से चंद्र में चंद्रमा जब उदय होता है उसको दिखाने के लिए जिद करते हैं, और मैं भी वही चाहती हूँ। तो बच्चों के मन में जो माँ का स्वरूप है ईश्वर की तरह होता है, इसलिए वो कभी भी बड़े नहीं होना चाहते। वो माँ के लिए हमेशा बच्चे रहना चाहते हैं। और वो बच्ची है, उसे लगता है कि जब वो बड़ी हो जाएगी तो उससे माँ का जो प्यार है, माँ का जो आंचल है, वो उससे दूर हो जाएगा, इसलिए वो हमेशा ही बच्ची बने रहना चाहती है। ये थी आपकी पहले चैप्टर में जो ये पोएम थी उसका हमने अर्थ समझा दिया है। अब इसके मैं कुछ वर्कशीट दे रहा हूँ आपको, जिसकी पीडीएफ हम आपको सेंड कर देंगे। वो आपको करने के बाद हमें पिक सेंड करनी है। आज की जो वर्कशीट में आपको इसके वर्ड मीनिंग करने हैं। चैप्टर पार्ट फर्स्ट, मैं सबसे छोटी हूँ, चैप्टर क्लास सेवन्थ। शब्द अर्थ, अचल, अचल का मतलब आंचल, साड़ी का पल्लू, कर मतलब हाथ, मात मतलब माता, गात मतलब शरीर, निर्भय मतलब भय से रहित, निष्प्रय मतलब ईर्ष्या रहित, चंद्रोदय मतलब चंद्रमा का उदय और सज्जित मतलब सजाकर। इसके बाद आपको इसके प्रश्न उत्तर करना है। बालिका किसका आंचल पकड़ घूमने की बात कर रही है? बालिका माँ का आंचल पकड़ घूमने की बात कर रही है। माँ किसके मुंह को धोकर उसे सुसज्जित करती है? माँ बालिका के मुंह को धोकर उसे सुसज्जित करती है। ऐसी बड़ी ना हो में से बालिका क्या अभिप्राय प्रकट करती है? बालिका अभिप्राय है कि वह इतनी बड़ी नहीं होना चाहती जिससे कि उसे अपनी माँ का स्नेह खोना पड़े। बच्ची माँ से क्या देखने को कह रही है? बच्चे अपनी माँ से आंचल की छाया में चंद्रोदय देखने को कह रही है। तो ये आपको ये प्रश्न उत्तर और ये शब्दार्थ आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। Thank you, have a nice day.